जोया स्प्रिंगवाला द्वारा। अडानी की कुछ फर्मों के मुनाफे में गिरावट दर्ज की गई, वहीं सभी कंपनियों ने 31 दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के लिए राजस्व में वृद्धि दर्ज की। वित्तीय वर्ष 2023 की तीसरी तिमाही के लिए कमाई का मौसम करीब आ रहा है। अदानी समूह ने मिश्रित परिणामों की सूचना दी है। समूह की Q तीन एफ वाई दो तीन आय इकतीस दिसंबर 2022 को समाप्त तिमाही के लिए जारी की गई है। इसकी कुछ कंपनियों के लाभ में गिरावट देखी जा रही है, लेकिन प्रत्येक कंपनी ने राजस्व में वृद्धि की सूचना दी है। हालाँकि कमाई की सूचना हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के प्रसार के बाद दी गई है, जिसमें आरोप लगाया गया है कि अदानी समूह जानबूझकर धोखाधड़ी में लिप्त है। रिपोर्ट का संख्याओं पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अदानी समूह लाभ और राजस्व। अदानी पोर्ट्स और एसीजेड ने अपने लाभ में 16 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की, जो कि Q तीन एफ वाई दो तीन में एक हज़ार तीन सौ पंद्रह करोड़ रुपये थी। अदानी पावर में भी छियानवे प्रतिशत की गिरावट देखी गई, जिसमें कुल आठ दशमलव सात करोड़ रुपये का मुनाफा हुआ। दूसरी ओर adanienterprises ने Q तीन एफ वाई दो दो में बारह करोड़ रुपये के नुकसान की तुलना में 820 करोड़ रुपये की कमाई के साथ साल दर साल लाभ कमाया। Adani green energy, Adani total gas और अदानी विल्मर ने भी क्रमशः 110 प्रतिशत, सेवनटीन परसेंट और 16 प्रतिशत की वृद्धि के साथ लाभ दर्ज किया। अदानी समूह के राजस्व के आंकड़ों ने भी मिश्रित परिणाम दिखाए। adanienterprises ने राजस्व में बयालीस प्रतिशत की वृद्धि के साथ छब्बीस हजार नौ सौ इक्यावन करोड़ रुपये की सूचना दी। अदानी पावर ने भी सात हजार सात सौ चौंसठ दशमलव चार करोड़ रुपये की कमाई के साथ राजस्व में चौवालीस दशमलव आठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की। अदानी पोर्ट्स और ACZ, Adani transmission, Adani green energy और अदानी टोटल गैस सभी ने अपने राजस्व में वृद्धि दर्ज की। अदानी ग्रीन एनर्जी ने तिरपन दशमलव पाँच प्रतिशत की उच्चतम वृद्धि दर्ज की। हालाँकि एसीसी का राजस्व केवल सात प्रतिशत बढ़ा, जो चार हजार पाँच सौ सैंतीस करोड़ रुपये था। हिंडनबर्ग रिसर्च की रिपोर्ट के बाद अदानी समूह आलोचनाओं के घेरे में आ गया है, जिसमें इस समूह द्वारा कथित रूप से धोखाधड़ी वाले व्यवसाय व्यवहार का आरोप लगाया गया है। हालाँकि ये Q तीन एफ वाई दो तीन आई रिपोर्ट के जारी होने से पहले की है। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद कंपनी के शेयरों में पचास प्रतिशत की गिरावट आई। कुछ ही दिनों में बाजार पूंजीकरण में नौ लाख करोड़ रुपए से अधिक का नुकसान हुआ। ये देखा जाना बाकी है कि विवाद समूह की भविष्य की आय और व्यवसाय संचालन को कैसे प्रभावित करेगा। adanienterprises की Q तीन एफ वाई दो तीन आय पर गौतम अदानी ने कहा, हमारी सफलता हमारे मजबूत शासन, सख्त नियामक अनुपालन, निरंतर प्रदर्शन और ठोस नकदी प्रवाह पीढ़ी के कारण है। बाजार की मौजूदा अस्थिरता अस्थायी है और लंबी अवधि के मूल्य निर्माण की दृष्टि के साथ एक शास्त्रीय इंक्यूबेटर के रूप में एईएल मध्यम उत्तोलन के दोहरे उद्देश्यों के साथ काम करना जारी रखेगा और विस्तार और विकास के लिए रणनीतिक अवसरों को देखेगा।